नमस्कार, VMR news twenty four seven में आपका स्वागत है। मैं हूं भारती दास। नजर डालते इस वक्त की खबरों पर। गुमटी पर बैठकर चालान काटने पर हैड कांस्टेबल हुआ सस्पेंड। गणपति प्लाजा प्वाइंट पर तैनात हैड कांस्टेबल राजेंद्र सिंह को ड्यूटी में लापरवाही बरतने पर D. C. P. ट्रैफिक राहुल प्रकाश ने सस्पेंड कर दिया। ट्रैफिक गुमटी में बैठकर राजेंद्र चालान काट रहा था। आपको बता दें कि M. I. रोड पर सुबह नौ बजे से रात नौ बजे तक बड़ी बसों की रोक के बावजूद भी ये सभी बसें यहां से गुजर रही थी। जन्मदिन तो सभी मनाते हैं, केक काटते हैं, पार्टी करते हैं, नाचते गाते भी हैं, मगर आज कानोता के इस युवक ने जिस तरीके से अपना जन्मदिन मनाया है उसकी जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है। जी हां, जयपुर जिले के पास कानोता कस्बे के 24 वर्षीय युवक राहुल तंवर ने अपने जन्मदिन के मौके पर भूखी गायों को हरा चारा खिलाकर उनकी पूजा अर्चना की। इस मौके पर तंवर ने कहा कि हर सप्ताह आसपास की गौशाला में श्रमदान करेंगे, गायों की सेवा करेंगे, गायों को चारा और गुड़ खिलाएंगे। गायों के कई गुण बताते हुए कहा कि गाय पर कोई राजनीति नहीं होनी चाहिए, गाय हमारे देश में पूजनीय है। जयपुर के J. D. A. चौराहे पर फिर हुआ हादसा। तेज रफ्तार लो फ्लोर बस ने रेड लाइट तोड़ते हुए कार को मारी टक्कर, जिसके चलते पलटी कार। मौके पर मौजूद लोगों ने चालक को कार से बाहर निकाला, जिन्हें मामूली चोटें आई हैं। सूचना पर पहुंची थाना पुलिस ने बस को जब्त कर मामले की जांच शुरू कर दी है। हालांकि इस मामले में पीड़ित ने अभी तक रिपोर्ट दर्ज नहीं करवाई है। पुलिस ने बताया कि महेश नगर निवासी कार चालक कार से दिल्ली रोड स्थित अस्पताल जाने के लिए सुबह करीब 8 बजे J. D. A. चौराहा क्रॉस कर जवाहर नगर की तरफ जा रहे थे। तभी त्रिमूर्ति सर्कल चौराहे की ओर से आ रही लो फ्लोर बस ने रेड लाइट तोड़ते हुए कार को टक्कर मार दी। बस चालक ने ब्रेक भी लगाए, लेकिन बस कंट्रोल नहीं हो पाई। और D. C. P. राहुल प्रकाश ने 2500 नमाजियों को दी यातायात नियमों की जानकारी। सड़क सुरक्षा अभियान के तहत यातायात पुलिस की ओर से जयपुर शहर के विभिन्न स्कूलों, कॉलेजों और शिक्षण संस्थानों में यातायात नियमों के प्रति जागरूकता कार्यक्रम किए जा रहे हैं। पुलिस उपायुक्त यातायात राहुल प्रकाश ने जौहरी बाजार स्थित जामा मस्जिद में जुम्मे की नमाज के बाद करीब 2500 नमाजियों से मुलाकात कर उन्हें यातायात नियमों की जानकारी दी। राजस्थान के विभिन्न शहरों और कस्बों में जमीनों के अवाप्ति अधीन एवं अवाप्तशुदा भूमि के प्रकरणों का निस्तारण करने के लिए राजस्थान आवासन मंडल के सभी 9 उप आवासन आयुक्त कार्यालयों में तहसीलदार लगाए जाएंगे। 9 तहसीलदारों के पद सर्जित करने के लिए मंडल प्रशासन राज्य सरकार को प्रस्ताव भेजेगा। राजस्थान आवासन मंडल में अवापशुदा जमीनों के साथ ही अवाप्ति प्रक्रिया सहित अन्य कार्यों में अभी मंडल के कर्मचारी अधिकारी काम कर रहे हैं और उनको रेवेन्यू संबंधित नियमों की जानकारी नहीं होने के चलते मंडल को नई जमीन मिलने के साथ ही वर्षों पूर्व अवाप्त की गई जमीनों के निस्तारण में परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। जानकारी के अनुसार आपको बता दें कि प्रदेश के विभिन्न शहरों और कस्बों में लगभग 10 साल पूर्व अवाप्ति की प्रक्रिया के बाद भी लगभग बाईस हजार बीघा भूमि मंडल की अवाप्ति से बाहर हो रही है। वहीं अधिकारियों की लापरवाही के चलते प्रदेश में उनतीस स्थानों की जमीनें अधूरी रह गई है। इसके चलते प्रदेश के 6 लाख से अधिक लोगों को स्वतंत्र आवास मिलने का सपना चकनाचूर हुआ। फिलहाल खबरों में इतना ही। आप देखते रहिए व्यामा न्यूज़ 24/7। नमस्कार।